इस विशे पर मान्य मंतिजी का उत्तर कलोगा मैं सभाय का समय सभी मान्य सदश्यों के बाशन समाप्ति तक बढ़ा रहा हूं सदन सर्मत है स्री निशिकांद दूबे धन्यबाद अध्यक्ष महुदे ये क्या है लास्ट तक रुखते हैं बोल के जाने वाले नहीं है अध्यक्ष महुदे मैं सोलमी वार रेलवे बजट पर बोलने के लिए खड़ा हुआ मैं 2009 में पहली बार आया था तो भी बोला था और लगातार जो है आप मुझे मौका दे रहें सबसे पहले तो मैं आपको धन्यबाद देना चाहता हूँ और मंत्री जी को कि रेलवे आम जन्ता से जुड़ा हुआ इतना बड़ा विसे है जो की गरीबों का सचमुच का साधन है आज भी यदि ट्रांस्पोर्टेशन का जो हम चर्चा करते हैं जिस तरह कई वोटर से वोट लेकर हम आते हैं उसमें जिनकी हम चर्चा करना चाहते हैं या जिनके लिए चर्चा करते हैं या जिनके लिए हम वोट पाते हैं उसमें रेलवे आज भी transportation का सबसे सस्ता साधन गरीबों को रेल चाहिए और उस रेल बजट पर पिछली बार भी आप रात साड़े-बार एक बज़े तक जग के खुद से बहुत कम ऐसा आपसर मैंने देखा कि लोकसभा का अध्यक्ष वो खुद से इन चीजों में इंट्रेस्ट ले रहा है वो बैठा हुआ है और मैं मानिय मंत्री जी अस्वनी वैसनव जी का भी अभार प्रगट करता हूं कि ये भी कभी भी मिनिस्टर अप स्टेट या सचमुच सचमुच ये सदन लोकसभा गरीबों के लिए बना है और गरीबों की बातों को प्रात्मिक्ता देते वे उस पर डिसकसन करता है दूसरा अध्यक्ष मौदे मैं 2009 में जब यहां आया तो 2014 तक अभी कई एक लोगों ने या सुदामा जी बेठे वे हैं एकाद और लोगों को मैंने देखा ये बात करते हैं कि रेल बजट अलग से होना चाहिए रेल बजट को केंदरी बजट में क्यों सामिल कर दिया ये सबसे बड़ा रिफॉर्म है माननी मोदी जी का यदि मोदी जी ने कोई काम सबसे बड़ा काम किया इस देश के गरीबों के लिए तो रेल बजट को जेनरल बजट का पार्ट नगा वो कैसे बनाया कि मैं 2009 से लेके 2014 तक लगातार इस सदन में जब भी रेल बजट होता थ एक ही चीज की चर्चा होती थी कि यात्री किराय की बृद्धी होगी की नहीं होगी धर्मेंद्र यादव साहब के साथ जो है मैं उस वक्त सांसत प्लेटफॉर्म टिकट पर कितना पैसा बढ़ गया किस इलाके के लोगों को कौन सा रेल मिल गया 2015 के बाद से एक भी मेंबर आप पार्लेमेंट ने किराय की यदी बात कही हो तो आप प्रधारमंत्री जी को कह सकते हैं कि प्रधारमंत्री जी ने ये रेफॉर्म बढ़ा किया या चोटा है कोई प्लेटफॉर्म टिकट की बात नहीं करता ना किराय बढ़ने की बात करता है इसका मतलब यह है कि पिछले पिछले नौ साल में पिछले नौ साल में अध्याक्षी जी किराय में किसी प्रकार की कोई वृध्धी नहीं और यह सबसे बड़ा काम जो है माननिय प्रधान मंत मंत्री जी के साथ माननीय मंत्री के रेल मंत्री है सुनी वैसनब जी बढ़ाई के पाद दूसरा बड़ा जो ट्रांसफॉर्मेशन है सुनीए मनिकम टैगोर साहब जब बात करते हैं मैं आपको बताओं कि इस देश में माननी अटल विहारी बाचपी जी ने एक बड़ा काम कि कि प्रधान मंत्री ग्राम सड़क योजना के माध्यम से प्रतेक गाउं को जोडने का काम किया और आज भी गरीबों को ग्रामिनों को यदी रोट की सुविधा मिली तो उसके लिए अटल विहारी बाजपी जी जिंदगी भर अजर अमर होंगे और मैं आज आपको कह दे रह अबर ये आँ अभी तो मानिय मोदी जी को बहुत लंबे वर्ष तक मान्य प्रधान मंत्री रहाना है लेकिन जो यूगो तक सताब दियों तक मानिय प्रधान मंत्री जी को याद करेंगा और जिस तरह राश्फ्ट पिता महातमा गांधी हुए उसी तरह से राष्ट पुत्र महात्म नरेंद्र मोधी होंगे यह मैं आपको यह घोस्रा करके बता रहा हूँ सर रेलवे ने जो दूसरा ट्रांसफॉर्मेशन के और जिसका मैं जो जिसका मैं अम्रित भारत इस्टेशन इस्टेशन देखा था कभी इस्टेशन कभी देखा था मनिकम आप जब से MP बने हो ना मैंने पता किया एक बार रेल से यात्रा ने किये हो इस बार ना सतरमी लोगसभा में दो बार यात्रा किये हो, सतरमी लोगसभा में दो बार रेल देखा है आपने, और अठारमी लोगसभा में तो एक बार भी नहीं गए हो, आपको क्या पता, मैं तो किया, मैं तो बिना रेल के अपनी कॉंस्टिच्वेंसी पहुंच ही ने सकता, मुझे देश के रेल को चलाने में सबसे बड़ा टूल है 35 से 40 परसेंट जो रेविन्यू है रेलवे का पूरे देश के रेविन्यू का वो जारखंड देता है लेकिन गोड़ा जहां से मैं सामसर था अध्यक्ष महोदे 75 साल में गोड़ा के लोगों ने रेल नहीं देखा और आजाद साड़े 7000 करोड इसमें मिला है और जो सबसे बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन है अध्यक्ष महोदे कि हमारे जैसे पिछड़े जगह के जो सांसद होते हैं उनको रेल इसलिए नहीं मिलता कि रेट ऑफ रिटरंड के आधार पर जो अंग्रेज कानून बना कर गए अंग्रेज के कानून के आधार पर ही पूरी की पूरी कॉंग्रेज 70 साल तक रेल नहीं देती रही क्योंकि आपके इलाके में रेट ऑफ रिटरंड नहीं है और मैं आपका सुक्र गुजार हूँ कि एक दिन जब मैं यहां भासन दे रहा था आज से दो साल पहले और मैंने दो बाते कही कि यह जो हम पढ़ते हैं कि मुंबई थाने पहला रेल था यह गलत है फैक्ट यह है कि हावडा से दिगा इस देश का पहला रेल लाइन था वो दूसरा रेल लाइन था जो इंजन आ रहा था जो डब्बे आ रहे थे वो समुद्र में डूब गए इस कारण से वो रेल हुआ जिसको की पहला रेल करते हैं यह मैंने पहली बात कही थी और दूसरी बात मैंने कही थी कि जारखंड जैसा राज्य आपको इतना पैसा देता है यदि रेट आफ रिटर आपने सब कुछ बदल दिया आप राजा महराजे को जितना गाली दो यदि जोथपूर में जै रेट आफ रिटरंड के आधार पर रेल लाइन नहीं बनना चाहिए क्योंकि कई एक राज सरकारे हैं जो पैसा नहीं देना चाहती है और मैं प्रधान मंत्री जी का सुक्र गुजार मैं उनसे व्यक्तिगत्वार पर मिलने के लिए गया था और उन्होंने इस देश के पूर रोड रुपईया सेंक्शन हुआ सबसे पहला मैं उसका लाभार थी और और इस कारण से आज हमारे इलाके में रेल है मैं यह करना चाहता हूं यह लोग बहुत सर क्या है कि जाती पर भी टोकेंगे एमस्पी पर भी स्पीकर साहब टोकेंगे वाइनाट पर यदि कोई भुकंप वाली घटना हो जाए सब मुझे लगता है कि कॉंग्रेसियों ने जो है अच्छी बात सुनने का जो है थासला ही नहीं क्या मोदी फोबिया से इतने गरसित है मैं हमेशा मानता हूँ कि मोदी जी कृष्ण की तरह है और यह सभी कौरब से ना एक तरब जो है और इसी तरह से यह करते हैं मैं आपको बताओं कि गीता का जो अठार मैं गीता का जो अठार में अध्याय का जो अंतिन श्रोक है सर कि उसमें कहा कि सर्व धन्वानी परितज मैं सभी कॉंग्रेस और विरोधी सांसदों को कहता हूं कि मोदी जी के नीतियों में समाइथ हो जाओ मोदी जी सबका विकास कर देंगे तुम लोग भी जिंदगी वर मेंबर आप पार्लिमेंट करते रहोगे मैं जो बात कहना जाता हूं देफ्ध मोदे कि मेरा जो इलाका है मेरा जो इलाका है वो इस देश को समझने वाला इलाका यदि कुरुचेत्र में कृष्ण ने गीता का अपदेश दिया तो कर्न की जो राजधानी थी वो अंग प्रदेश हमारे यहाँ समुद्र मन्थन जहां चाहे वो नासिक में हो हमारे यहां समुद्र मन्थन हुआ मंदार पहाड बावा बैदनात हैं अभी भी आप समझें कि स्वंबार के दिन जो है अध्यक्ष महोदे आठ लाक लोगों ने वहाँ पूजा किया भी समबार के दिन आठ लाक लोग इतनी इतनी भीड कहीं ने रहती है उस इलाके में रेल इंट्रस्ट्रक्शर और टूरिजम जो है सबसे बड़ा रोजगार का साधन जो है इस दुनिया में टूरिजम कई एक रेल लाइन ऐसे है जो की पेंडिंग है और मानी मंत्री जी ने आस्वासन दिया था कि स्वादीन की जो कारी योजना है उस कारी योजना में वो कंपीट होगा उसमें जो रेल लाइन है अध्यक्ष बहुद है कि देवगर से देवगर से वो बोड़ा होते हुए रे कार्च बाए पास हो वो अभी तक नहीं हुआ है मेरा मंत्री जी से आगरह होगा कि वो हो जाएका दूसरा कोईला जो है 2070 तक हमने कमिट किया है कि 2070 तक कारवन एमिशन में कोईले को खतम कर देना है हमारे यहां कोईला बहुत और गोड़ा से लेके पाकूर तक केबल कोई लेका बड़ा भंडार तो गोड़ा से पाकूर रेल लाइन भी जो है वो फसा हुआ है जिसमें की कोल का जो इवेकरिशन है कम सकम 15 माइन्स उसमें आएंगे जो इवेकरिशन है और तीसरा दो प्लेटिव को मना कर बना कर जो है यह जारकंड बना संथाल पढ़ना और छोट स्टेशन में है रेडे का स्टेशन है वहां से दी चकाई होते हुए कि दी कोडर्मा होते हुए हम चले जाएंगे तो हमारी दूरी जो है वो डेड़ सो 170 किलो मिटर हो जाएगी तो हम अपने आपको राची के साथ जोड़ पाएंगे और दूसरा देवघर में जो बंदे भ दाए और आप जो आम जंता के लिए काम करते हैं भगवान आपको और मानने प्रधान मंत्री जी को धेर सारी लंबी उम्र दे इनी दूआओं के साथ जैहिंजे भारत स्री गाज कुमार रोत